Arham Academy में आपका स्वागत है। आज का वीडियो मैं प्रधानाध्यापक या प्रधान शिक्षक फॉर्म अप्लाई करने में आने वाली परेशानियों से बचने के लिए बना रहा हूं। बहुत सारे प्रश्न पूछे जा रहे हैं, जैसे सेवा संपुष्टि का प्रमाण पत्र कैसे अपलोड करें। साफ साफ बता देता हूं, सेवा संपुष्टि का कोई प्रावधान नियोजन नियमावली में नहीं है और किसी नियोजित कर्मी की सेवा संपुष्ट का कोई प्रोविज़न नहीं है। लेकिन लोक सेवा आयोग के द्वारा जो फॉर्म अप्लाई कराया जा रहा है उसमें सेवा संपुष्टि को एक योग्यता माना गया है प्राथमिक विद्यालयों में प्रधान शिक्षक बनने के लिए। तो इसमें सिंपल सा काम ये करना है कि आप अपने सर्विस बुक पे अपने प्रधानाध्यापक से लिखवा लीजिए कि विद्यालय अभिलेख के आधार पर इनकी सेवा दिनांक इतना तक संपुष्ट की जाती है, कंफर्म की जाती है। वह दिनांक आप अपनी मर्जी से जिस दिन फॉर्म भर रहे हैं उस दिन तक का लिख सकते हैं, जैसे इकतीस मार्च दो हज़ार बाईस या कोई और डेट आप लिख सकते हैं। बस इतना ही करना है, इसका कोई प्रमाण पत्र नहीं लगाना है। अपने से कोई फॉर्मेट बना करके और कहीं से ना नियोजन इकाई से लीजिए, ना हेडमास्टर से, ना डी ओ कार्यालय से। बस इसको सर्विस बुक में लिखवा करके आप मस्त रहिए। दूसरी चीज़ कि अनुभव प्रमाण पत्र कैसे बनवाएं। तो अनुभव प्रमाण पत्र के लिए आप अपने से कोई फॉर्मेट न बनवाइए, कोई फॉर्मेट बी पी एस सी ने भी नहीं दिया है। हाँ, उच्च माध्यमिक विद्यालयों के प्रधानाध्यापक के लिए एक फॉर्मेट जारी किया गया है बिहार लोक सेवा आयोग के द्वारा। उसी फॉर्मेट पे प्राथमिक विद्यालयों के प्रधान शिक्षक बनने के लिए भी अनुभव प्रमाण पत्र बनवाया जाना चाहिए और अनुभव प्रमाण पत्र हेडमास्टर के द्वारा ही बनाया जाएगा, न कि नियोजन इकाई या जिला शिक्षा पदाधिकारी कार्यालय के द्वारा। अनुभव की गणना कैसे करें, तो अनुभव की गणना दो तरीके हैं, एक तो डेट ऑफ ज्वाइनिंग और दूसरा डेट ऑफ ट्रेनिंग। अगर आपने ट्रेन टीचर के रूप में योगदान किया है तो डेट ऑफ ज्वाइनिंग से आपके अनुभव की गणना की जाएगी, और अगर अनट्रेन टीचर के रूप में आपने योगदान किया था तो फिर डेट ऑफ ट्रेनिंग यानी जिस दिन ट्रेनिंग का रिजल्ट आया उस दिन से आपकी सेवा की गणना की जाएगी। इसके अलावा आपने जितने नियोजन इकाइयों में, जितने विद्यालयों में जिस जिस अवधि में सेवा किया है सबको एक्सपीरियंस में काउंट किया जाएगा। एक्सपीरियंस आपका हर एक यूनिट में, हर एक स्कूल में जो है उसको काउंट करके एक माना जाएगा। अगर कोई प्रधानाध्यापक आपको सभी सेवाओं को जोड़ करके अनुभव प्रमाण पत्र नहीं देते हैं तो भी चिंतित मत होइए, अपने हेडमास्टर से कहिए कि आपके विद्यालय में जब से कार्यरत हूँ उसका आप अनुभव प्रमाण पत्र दे दीजिए और उसी अनुभव प्रमाण पत्र पे नीचे आप स्व घोषणा कीजिए कि मैं घोषणा करता हूँ कि मैंने इस नियोजन इकाई में, इस विद्यालय में इतने अवधि तक सेवा की और सभी सेवाओं का योग मेरा इतने वर्ष का हो रहा है, और अपना हस्ताक्षर करके उसको आप फॉर्म अप्लाई कर दीजिए, उसको अपलोड कर दीजिए। बिहार लोक सेवा आयोग ने साफ साफ बता दिया है कि वह किसी भी प्रमाण पत्र का वेरिफिकेशन नहीं करेगा, वह केवल और केवल कैंडिडेट के द्वारा जो घोषणा की जाएगी उसी के आधार पर एग्ज़ाम कंडक्ट करेगा और मेरिट बना करके सेलेक्टेड लोगों की लिस्ट शिक्षा विभाग को दे देगा और बिहार सरकार शिक्षा विभाग नियुक्ति से पहले काउंसलिंग करेगा। काउंसलिंग के समय सारे डॉक्यूमेंट्स ओरिजिनल ले जाने होंगे और वहाँ पे वेरिफिकेशन होगा, जिनका सही होगा उन्हीं की पोस्टिंग की जाएगी। एक और प्रश्न है, अनापत्ति प्रमाण पत्र, नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट को लेकर है। आप कोई भी अनापत्ति प्रमाण पत्र न बनवाएं। अनापत्ति प्रमाण पत्र अपलोड करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप नियोजित कर्मी हैं तो, नियोजित शिक्षक हैं तो नियोजित शिक्षकों को नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट देने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसके अलावा सबसे महत्वपूर्ण बात कि जब फॉर्म भरने जाते हैं तो उसमें उन्नीस या बीस मिनट का ही लिमिटेड टाइम है, उसके बाद वो एक्सपायर कर जाता है सेशन। इसलिए आप सारी जानकारी को पहले एक कागज़ पे लिख के तब जाइए और जाकर के फॉर्म ऑनलाइन कीजिए। उसमें पासिंग डेट पूछ रहा है, जैसे high school, inter, B A, M A जहाँ से जब किया हो तो किस तारीख को पास किया हो, पासिंग डेट भी होना चाहिए, उस इंस्टीट्यूट का नाम भी होना चाहिए, किस इंस्टीट्यूट से, वह इंस्टीट्यूट किस बोर्ड से या यूनिवर्सिटी से अफिलिएटेड है, संबद्धता प्राप्त है, उसका भी नाम सही सही होना चाहिए और सारी जानकारी लेकर के जाइए। असल कन्फ्यूज़न प्रमाण पत्रों की अपलोडिंग में है तो उसको भी मैं बताऊंगा अभी। पहले फॉर्म भरने के पहले रजिस्ट्रेशन कराना होगा। रजिस्ट्रेशन कराने के लिए अपना नाम, फादर नेम, मदर नेम, इसके बाद टाइप ऑफ वर्किंग टीचर भरना है, फिर डेट ऑफ बर्थ भरना है, फिर जेंडर भरना है, मेल फीमेल जो भी हैं या ट्रांसजेंडर तो उसको भरना है। फिर सिटीजन ऑफ इंडिया को यस कीजिए, परमानेंट रेसिडेंट्स ऑफ बिहार को भी यस कीजिए, क्योंकि ये दोनों अनिवार्य शर्तें हैं। अगर बिहार का निवासी नहीं है तो आप फॉर्म नहीं भर पाएंगे और भारत के नागरिक नहीं है तो भी नहीं भर पाएंगे। फिर रिजर्वेशन की कैटेगरी आप भरिए, अगर रिजर्व कैटेगरी के हैं तो, और नहीं तो नो कीजिए। अगर रिजर्व कैटेगरी के हैं और यस नहीं करेंगे तो आपको आरक्षण का लाभ नहीं मिलेगा। अगर ई डब्ल्यू एस यानी इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के हैं और प्रमाण पत्र है तो उसको भरिए। अगर आप इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन में हैं लेकिन प्रमाण पत्र नया नहीं बनवा पाए हैं तो पुराने प्रमाण पत्र को लगवाइए और उसी पे नीचे घोषणा कर दीजिए कि मैं इस वित्तीय वर्ष में भी ई डब्ल्यू एस कैटेगरी में हूँ और मैंने form E W S certificate के लिए आवेदन कर रखा है। फिर अपनी जाति भरिए, फिर आधार संख्या भरिए, आधार नंबर ज़रूर नोट कर लीजिएगा, नहीं तो आपका रजिस्ट्रेशन नहीं हो पाएगा। अगर फिजिकली डिसेबल्ड हैं, दिव्यांग हैं तो यस भरिए, नहीं तो नो भरिए। अगर डिसेबल्ड हैं तो किस प्रकार के हैं वो सब भरिए, परसेंटेज क्या है, ये सारी चीज़ें जानकारी में आपको देनी होगी। अगर आप बिहार गवर्नमेंट के एम्प्लॉई हैं तो यस भरिए, वरना नो भरिए। कोई भी नियोजित कर्मी बिहार सरकार का एम्प्लॉई नहीं है, इसलिए नो ही भरना है। अगर यस कोई भरता है तो उसे अपना डेजिग्नेशन, ऑफिस और प्लेस का नाम भी भरना होगा। अगर एक्स सर्विसमैन है तो उसके लिए यस भरेंगे और फिर प्रमाण पत्र भी अपलोड करना होगा। अगर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को फुलफिल करते हैं तो यस भरिए, और नहीं करते हैं तो फॉर्म ही नहीं भर पाएंगे। क्या आप विज्ञापन के अनुसार स्वतंत्रता सेनानी के नाती नतनी पोता पोती हैं तो यस भरिए और फिर उसका सर्टिफिकेट भी देना होगा। अगर अधिकतम आयु में छूट चाहते हैं तो यस भरिए, लेकिन उसका भी सर्टिफिकेट आपको देना होगा। फिर फी कितना दिए हैं, सात सौ पचास या दो सौ रुपये, तो बिहार लोक सेवा आयोग का यहाँ सुझाव है कि आपको फ़ी सात सौ पचास रुपये ही देना चाहिए जो जनरल कैटेगरी का है। ऐसा इसलिए क्योंकि मान लीजिए आपने कोई कैटेगरी भरा, ई डब्ल्यू एस भरा या जो भी भरा, और आपकी कैटेगरी अगर पुष्ट नहीं होती है यानी प्रमाण पत्र आपका सही नहीं पाया जाता है तो आपका कैंडिडेचर रद्द हो जाएगा। और अगर जनरल का फ़ी दिया है और आपके रिजर्वेशन की कैटेगरी गलत भी होती है तो भी आपका कैंडिडेचर रहेगा, आप एग्ज़ाम देंगे और सिलेक्शन भी आपका जनरल कैटेगरी में हो सकता है। फिर मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी भरना है। इसके बाद छः नंबर में आपको कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस भरना है, फिर परमानेंट एड्रेस भरना है। इतनी सारी जानकारी आपको भरनी है। इसके बाद जो पेज खुलेगा तो इसमें पूछ रहा है मैरिटल स्टेटस, शादीशुदा हैं तो मैरिड, अविवाहित हैं तो अनमैरिड, अगर दूसरी कोई स्थिति है तो अन्य में भर दीजिए। फिर शैक्षिक योग्यताएं पूछ रहा है B A, B A Ed, B S C Ed, तो इसमें सब्जेक्ट भरिए, सेशन भरिए, किस सेशन में पास किए, फिर पासिंग डेट भरिए, फिर किस इंस्टीट्यूट से पास किए, और इंस्टीट्यूट मीन्स कॉलेज, और जो इंस्टीट्यूट से पास किए वो किस बोर्ड या यूनिवर्सिटी से संबद्धता प्राप्त है उसका नाम भरिए। फिर टोटल मार्क्स कितना मिला, टोटल मार्क्स कितना था और कितना मार्क्स आपने पाया ये भरिए। फिर परसेंटेज निकाल के भरिए, परसेंटेज ज़रूर निकाल के जाइएगा क्योंकि इसमें टाइम ज़्यादा लगता है और सेशन ओवर हो जाता है। फिर पोस्ट ग्रेजुएशन के बारे में भी ये सारी जानकारी देनी है, ग्रेजुएशन के बारे में भी, इंटरमीडिएट और मैट्रिक के बारे में भी ये सारी जानकारी देनी है। इसके बाद टी ई टी क्वालिफाइड है तो यस भरिए, नहीं है तो नो भरिए। एक तीसरा ऑप्शन भी है नोटिफिकेशन में कि दो हज़ार बारह के पहले जो नियोजित कर्मी हैं उनको दक्षता उत्तीर्ण होना चाहिए, लेकिन जब मैं फॉर्म भरा था तो दक्षता का ऑप्शन नहीं था और मुझे उसकी आवश्यकता भी नहीं था, मैं टेट क्वालिफाई था तो यस कर दिया था। आप भी जो सूटेबल हो वही कीजिए, लेकिन फॉर्म ज़रूर भरिए। अगर ऑप्शन नहीं है दक्षता का तो नो करके आगे बढ़ जाइए। फिर टाइप ऑफ एक्सपीरियंस में चूँकि प्लस टू टीचर वाला था तो इसमें चार तरह के एक्सपीरियंस माना मांगा गया था। दस साल नियोजित माध्यमिक शिक्षक और आठ साल नियोजित उच्च माध्यमिक शिक्षक और दस साल C B S E, I C S E या बिहार बोर्ड से संबद्धता प्राप्त विद्यालयों के माध्यमिक शिक्षक और बारह साल C B S E, I C S E या बिहार बोर्ड से संबद्धता प्राप्त विद्यालयों के उच्च माध्यमिक शिक्षक के लिए था। तो जो आपके लिए सूटेबल हो उसको भरिए। फिर एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट भी लगाना है और एक्सपीरियंस काउंट भी करना है। तो मैं सीनियर सेकेंडरी टीचर के रूप में सत्रह फरवरी चौदह से अब तक कार्यरत हूँ, तो उसको पहले भरा, मेरा आठ वर्ष उनतीस दिन पूरा हो गया तो मैं ये भर दिया।
इसके बाद सेकेंडरी टीचर के रूप में मैं कार्य किया था अट्ठाईस फरवरी सात से सोलह फरवरी चौदह तक, तो उसको ही मैं भर दिया और टोटल जोड़ के पंद्रह साल अट्ठारह दिन का मेरा एक्सपीरियंस हुआ। आपको भी यही करना है, चाहे जिस विद्यालय में, जिस नियोजन इकाई में, जिस पत्रांक दिनांक से आप अलग अलग अवधि में काम किए हों, सबको जोड़ करके भर देना है। आपका एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट वही काउंट होगा। फिर लास्ट ये करंट वर्किंग प्लेस में अपना स्टेट भरिए, डिस्ट्रिक्ट भरिए। इसके बाद अपना एक पहचान चिन्ह लिखिए जो भी हो। इसके बाद अदर कोई सूचना देना चाहते हो तो दीजिए, नहीं देना चाहते हैं तो नहीं दीजिए। और ग्यारह नंबर में फ़ी का विवरण देना है। मैंने सात सौ पचास रुपये फ़ी चुकाया तो सात सौ पचास दिख भी रहा है। ये फॉर्म आप देख लीजिए, आपको बहुत सहूलियत मिलने वाली है। अब सबसे दिक्कत वाली जो स्थिति है वो आ गई है, आपका सिग्नेचर और फोटो तो अपलोड होगा ही। इसके बाद जो अनुलग्नक है इनक्लोज़र, इसमें पहला है मैट्रिक का सर्टिफिकेट डेट ऑफ बर्थ के कंफर्मेशन के लिए, दूसरा एजुकेशनल क्वालिफिकेशन सर्टिफिकेट, तो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन सर्टिफिकेट में मैंने एम ए का सर्टिफिकेट भर अपलोड किया। और इसके बाद एजुकेशनल क्वालिफिकेशन मार्कशीट, तो इसमें मैंने बी एड का मार्कशीट अपलोड किया। और चौथा है एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट, तो जो हेडमास्टर साहब से मैंने एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट बनवाया था उसको अपलोड किया। बस यही चार चीज़ें, चार डॉक्यूमेंट्स सबके लिए अनिवार्य हैं। इसके बाद कैटेगरी वाइज डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, जैसे एस सी एस टी हैं तो कास्ट सर्टिफिकेट लगेगा, अगर एस सी एस टी हैं तो फिर आपको डोमिसाइल भी देना पड़ेगा। अगर बैकवर्ड या एक्सट्रीमली बैकवर्ड कैटेगरी के हैं तो नॉन क्रीमी लेयर सर्टिफिकेट देना होगा। और अगर ई डब्ल्यू एस कैटेगरी हैं के हैं तो ई डब्ल्यू एस का सर्टिफिकेट देना होगा। अगर डिसेबिलिटी है तो डिसेबिलिटी वाला सर्टिफिकेट देना होगा। एज रिलैक्सेशन अगर चाहते हैं तो सक्षम प्राधिकार से निर्गत प्रमाण पत्र भी देना होगा। और फ्रीडम फाइटर के आश्रित हैं नाती नतनी पोता पोती, तो उसका भी सर्टिफिकेट आपको देना होगा। फिर नीचे कुछ घोषणा है जिसको क्लिक करके आपको फॉर्म को सबमिट कर देना है और फॉर्म आपका सबमिट हो जाएगा। इसके बाद इसका प्रिंट निकाल लेना है और इसको सुरक्षित रखना है। जब तक आपका चयन नहीं हो जाता, योगदान नहीं हो जाता, तब तक इसको सुरक्षित रखना है। और कोई भी फॉर्म की हार्ड कॉपी लोक सेवा आयोग को नहीं भेजनी है। लोक सेवा आयोग आपके द्वारा जो अपलोड किया गया है, जो आपने सूचना दी है, उसी को सही मान करके एग्ज़ाम कराना है। और लोक सेवा आयोग आपको चयन करने के बाद शिक्षा विभाग को भेज देगा और शिक्षा विभाग काउंसलिंग के समय आपको बुलाएगा और आपके सारे प्रमाण पत्रों की जांच करेगा। अगर सही प्रमाण पत्र सही पाए जाएंगे तो आपको प्रधानाध्यापक या प्रधान शिक्षक बनाया जाएगा। तो मैं समझता हूं कि ये वीडियो काफ़ी कारगर होगा, आप ज़रूर सुनें और औरों को भी सुनाएं। बहुत बहुत धन्यवाद।